हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Samsung Galaxy A55 5G phone में आप लोग date and time को कैसे change कर सकते हो। अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A55 5G phone है और इस फ़ोन में आपको date and time को change करना है, अगर आपके फ़ोन में date and time जो है गाइस अगर गलत टाइम शो हो रहा है, गलत डेट शो हो रहा है आपके फ़ोन में, तो कैसे आप लोग change करके सही कर सकते हो। या अगर आपको जो अपने टाइम को पाँच मिनट जो है फास्ट करना है या पाँच मिनट स्लो करके रखना है, तो कैसे आप लोग अपने टाइम को change कर सकते हो। तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Date and time को change करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस जनरल मैनेजमेंट का। तो इस जनरल मैनेजमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा गाइस date and time का। तो इस date and time के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर पहले तो आपको इस ऑटो date and time को ऑफ करना होगा, तभी आपको manually date and time set करने का ऑप्शन आएगा। पहले तो सेट डेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो भी डेट आप लोग लगाना चाहते हो, ठीक है गाइस आज अठारह है, अगर सोलह लगाना है तो सोलह पे क्लिक करेंगे और डन पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करते आपका डेट change हो जाएगा। उसके बाद टाइम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं ये है आवर, ये है मिनट और ये है ए एम पी एम। तो यहाँ पर से मिनट को change करना है, पाँच मिनट फास्ट करना है तो पाँच मिनट फास्ट फास्ट कर दीजिए। घंटे को यहाँ पर से change करना है आवर को, तो यहाँ पर से आप लोग change कीजिए। एम पी एम को अगर change करना है यहाँ पर से कीजिए। ये सब करने के बाद डन का ऑप्शन होगा, डन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो है date and time change हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Samsung Galaxy A55 5G phone में आप लोग date and time को change कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।